प्रश्न पाँच, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल माइनस सात है, यदि एक संख्या माइनस पाँच है तो दूसरी संख्या बताएं। प्रश्न पाँच, तो यहाँ पे दूसरी संख्या बताना है, तो लिखेंगे पहले माना कि दूसरी संख्या बराबर x, दूसरी संख्या को x मान लेंगे। ठीक है, तो प्रश्न से क्या कह रहा है, तो लिखेंगे प्रश्न से, तो दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल माइनस सात है, यानी गुणनफल कितना दिया हुआ है माइनस सात। यदि एक संख्या एक संख्या है माइनस पाँच तो दूसरी संख्या बताएं, तो दूसरी संख्या को हम x माने हैं, तो यहाँ पे x से गुना करेंगे। तो एक संख्या दिया हुआ है, दूसरी संख्या पूछ रहा है जिसको कि x माने हैं, तो माइनस पाँच गुना x बराबर माइनस सात लिख लेंगे। ये हो गया समीकरण। तो x बराबर कितना हो जाएगा माइनस सात बटा माइनस पाँच। देखिए माइनस पाँच एक्स के साथ गुना में है, बराबर के बायां तरफ, तो दायां तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी इसका उत्तर आ जाएगा सात बटा पाँच। उत्तर कितना आ जाएगा सात बटा पाँच, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो लिखेंगे अतः दूसरी संख्या दूसरी संख्या बराबर सात बटा पाँच। तो इस तरह प्रश्न पाँच हल करेंगे। प्रश्न छः, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल माइनस पाँच बटा छः है तथा उनमें एक संख्या दो बटा तीन है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। तो प्रश्न छः, तो लिखेंगे माना दूसरी संख्या माना दूसरी संख्या बराबर x, तो दूसरी संख्या को x मान लेंगे। उसके बाद लिखेंगे प्रश्न से, तो कह रहा है दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल कितना है माइनस पाँच बटा छः, ठीक है, उनमें एक संख्या कितना है दो बटा तीन है, उनमें एक संख्या दो बटा तीन है, दूसरी संख्या को x माने हैं, तो दो बटा तीन गुना x बराबर माइनस पाँच बटा छः। तो x बराबर क्या हो जाएगा, अतः x बराबर माइनस पाँच बटा छः। अब देखिए दो बटा तीन x के साथ गुना में है, तो इस तरफ आके भाग में हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे भागा दो बटा तीन, ठीक है। तो x बराबर हो जाएगा माइनस पाँच बटा छः, भाग को गुना में बदलेंगे तो तीन बटा दो हो जाएगा, तीन से छः कट जाएगा दो बार में, यानी इसका उत्तर हो जाएगा माइनस पाँच बटा चार। इसका उत्तर हो जाएगा माइनस पाँच बटा चार, यानी दूसरी संख्या। तो लिखेंगे अतः दूसरी संख्या बराबर माइनस पाँच बटा चार। तो इस तरह प्रश्न छः हल करेंगे। प्रश्न सात, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल माइनस चौबीस बटा तेरह है और उनमें एक संख्या माइनस छः बटा ग्यारह है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। प्रश्न सात, तो लिखेंगे माना दूसरी संख्या बराबर x, दूसरी संख्या को x मान लेंगे। तो प्रश्न से क्या कह रहा है, तो प्रश्न से हो जाएगा, कह रहा है दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल माइनस चौबीस बटा तेरह, एक संख्या माइनस छः बटा ग्यारह, दूसरी संख्या x, दूसरी संख्या ज्ञात करना है तो उसको हम x माने हैं। तो पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर ये गुणनफल दिया हुआ है, ठीक है। तो x बराबर क्या हो जाएगा, लिखेंगे माइनस चौबीस बटा तेरह। अब यहाँ पे बराबर के बायां तरफ माइनस छः बटा ग्यारह एक्स के साथ गुना में है, तो इस तरफ आके भाग में हो जाएगा, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे तो हो जाएगा माइनस चौबीस बटा तेरह, भागा है तो गुना में बदलेंगे तो हो जाएगा ग्यारह बटा माइनस छः हो जाएगा। इसका व्युत्क्रम लिख लेंगे यहाँ पे छः चौक चौबीस, देखिए छः से कट रहा है चार बार में, छः चौक चौबीस, यानी इसका उत्तर हो गया ग्यारह चौक चौवालीस बटा तेरह। प्रश्न सात का उत्तर हो जाएगा चौवालीस बटा तेरह। तो दूसरी संख्या कितना आ गया, तो लिखेंगे अतः दूसरी संख्या बराबर चौवालीस बटा तेरह। तो दूसरी संख्या कितना हो गया, चौवालीस बटा तेरह। तो इस तरह प्रश्न सात हल कर लेंगे।
प्रश्न आठ, पाँच बटा माइनस तेरह को किस संख्या से गुना किया जाए कि गुणनफल दो बटा तीन हो जाए? तो प्रश्न आठ, पाँच बटा माइनस तेरह को किस संख्या से गुना किया जाए? तो देखिए हम लिखेंगे माना माना पाँच बटा माइनस तेरह गुना एक्स बराबर दो बटा तीन। हम संख्या को एक्स मान लेंगे, ठीक है। तो माना पाँच बटा माइनस तेरह को एक्स से गुना किया जाए तो गुणनफल कितना हो कितना हो जा रहा है? दो बटा तीन, ठीक है। तो हम डायरेक्ट देखिए इस तरह लिख लिए हैं। तो x बराबर हमें निकाल देना है, तो x बराबर कितना हो जाएगा? दो बटा तीन भागा पाँच बटा माइनस तेरह, पाँच बटा माइनस तेरह एक्स के साथ गुना में है, बराबर के बायां तरफ, तो दायां तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा, इस तरह लिख लेंगे। तो दो बटा तीन गुना हो जाएगा माइनस तेरह बटा पाँच, तो इसका उत्तर आ गया माइनस छब्बीस बटा पंद्रह। देखिए तेरह दूना छब्बीस, माइनस है तो माइनस देंगे, प्लस माइनस माइनस, पाँच तिया पंद्रह, यानी माइनस छब्बीस बटा पंद्रह। तो लिखेंगे अतः अतः संख्या बराबर माइनस छब्बीस बटा पंद्रह। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? माइनस छब्बीस बटा पंद्रह। तो ये इसका उत्तर आएगा। तो इस तरह प्रश्न आठ हल करेंगे। प्रश्न नौ, आठ बटा तेरह को किस संख्या से गुना किया जाए कि गुणनफल चौबीस हो? प्रश्न नौ, आठ बटा तेरह को किस संख्या से गुना किया जाए? तो हम लिखेंगे माना माना आठ बटा तेरह को x से गुना किया जाए तो गुणनफल चौबीस हो जाए, ये लिख लेंगे, ठीक है। कह रहा है कि आठ बटा तेरह को किस संख्या से गुना किया जाए, तो हम x, उस संख्या को x मान लेंगे। तो x बराबर कितना हो जाएगा? x बराबर हो जाएगा चौबीस भागा आठ बटा तेरह। देखिए आठ बटा तेरह x के साथ गुना में है, बराबर के बायां तरफ, तो दायां तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा। तो चौबीस भागा आठ बटा तेरह बराबर हो जाएगा चौबीस गुना तेरह बटा आठ। भाग को गुना में बदलेंगे तो तेरह बटा आठ हो जाएगा, आठ बटा तेरह क्या हो जाएगा? तेरह बटा आठ। तो चौबीस आठ तिया चौबीस, तीन बार में काट देंगे तो तेरह तिया उनचालीस, इसका उत्तर आ जाएगा उनचालीस। तो लिखेंगे अतः, तो लिखेंगे अतः संख्या बराबर उनचालीस, यानी इसका उत्तर हो गया उनचालीस। तो देखिए आठ बटा तेरह को किस संख्या से गुना किया जाए, तो x बराबर कितना आ गया उनचालीस। अगर यहाँ पे उनचालीस लिख देंगे तो तेरह तिया उनचालीस तीन बार में कट जाएगा, तो आठ तिया चौबीस। देखिए यानी x का उत्तर आएगा उनचालीस, ठीक है। तो इस तरह इसको हल कर लेंगे। तो इसका उत्तर किताब में जो दिया है माइनस उनचालीस दिया है, तो हो सकता है माइनस गलती से छप गया होगा, ठीक है। देखिए इसका उत्तर आ रहा है उनचालीस, आप लोग भी इसको हल करके देखिएगा, उत्तर उनचालीस ही आएगा। प्रश्न दस, माइनस बारह बटा पाँच को किस संख्या से गुना किया जाए कि गुणनफल माइनस बारह बटा पैंतीस हो। प्रश्न दस, तो लिखेंगे माना माइनस बारह बटा पाँच को x से गुना किया जाए तो गुणनफल कितना आ रहा है माइनस बारह बटा पैंतीस। तो माइनस बारह बटा पाँच को x से गुना किया जाए, गुणनफल माइनस बारह बटा पैंतीस, यानी माइनस बारह बटा पाँच को किस संख्या से गुना किया जाए तो उस संख्या को हम x मान लेंगे, ठीक है, बराबर लिख देंगे माइनस बारह बटा पैंतीस क्योंकि गुणनफल दिया हुआ है। तो x बराबर क्या हो जाएगा माइनस बारह बटा पैंतीस भागा माइनस बारह बटा पाँच। देखिए बराबर के बायां तरफ x के साथ गुना में है माइनस बारह बटा पाँच, तो दायां में दायां तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो इस तरह लिख देंगे भागा माइनस बारह बटा पाँच, तो ये हो जाएगा माइनस बारह बटा पैंतीस, भाग को गुना में बदलेंगे तो हो जाएगा पाँच बटा माइनस बारह। देखिए बारह से बारह कट गया, पाँच सते पैंतीस कट गया, तो इसका उत्तर आ जाएगा एक बटा सात। इसका उत्तर क्या आ जाएगा एक बटा सात। कैसे, तो देखिए माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, माइनस माइनस प्लस, अंश में कुछ नहीं है तो एक है और हर में है सात, तो एक बटा सात होगा इसका उत्तर। तो लिखेंगे अतः संख्या बराबर एक बटा सात, तो इसका उत्तर क्या आ गया एक बटा सात। तो देखिए माइनस बारह बटा पाँच को सात से गुना किया जाएगा तो कितना आ जाएगा, ये एक बटा सात से गुना किया जाएगा, एक्स के जगह पे एक्स एक बटा सात आया है तो कितना आ जाएगा माइनस बारह बटा पैंतीस, ठीक है। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे।